हलो फ्रेंड्स मैसल शब्बिर उसेन और वाचिंग फीजियो और टॉक दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं यह हमारा फर्स्ट वीडियो है एनाटॉमी टूटोरियल सीरीज का जिसमें हम 3D एनामेशन के जरीए से एनाटॉमी को पढ़ेंगे तो जो बोन आज हम पढ़ने वाल है इस गाओं को हमना इसमें टाकिम इसको जीह तरीकथ से देह सके हैं और स्टेड़ी कर सके यह हमारा इसमें हो चुका है इस इस आको हम पढ़ेंगे तो आपके तरी कमोर्स करते हैं हमारी वीडियोगों को तो शबसे पहले हम Skepula के Parts पढ़ेंगे तो इक-इक करके समझते हैं इन Parts के बारे में ज़सा कि हमने स्कापिला को कि बहुत कलर्फुल कर दिया ताकि आप ज़ादा अच्छे तरीके से इसके Parts को समझ पाईएं तो सबसे पहले जो एक green part आपको नज़र आ रहा है यह है corpus scapula, जिसको हम बोलते है body of scapula, यह scapula की body है, यह जो blue में आपको part नज़र आ रहा है, यह है glenoid cavity, cleanoid cavity से attach जो चीज आपको नज़र आ रही है, orange color में, इसको हम बोलते हैं coracoid process, इस is coracoid process, जो आपको orange color में नज़र आ रहा है, और coracoid process से एक और चीज आपको उपर उब्री हुई नज़र आ रही होगी, जो आपको red color में नज़र आ रही है, यह है acromion process, देखिए, scapula एक thin bone होती है, जो कि हमारे posterior lateral aspect पर present होती है, thoracic cage के, scapula के अंदर दो surface होती है, तीन borders होती है, तीन angles होते हैं और तीन processes हो सकते हैं, तो आप इसको निमोनिक के जरीए से याद कर सकते हैं, तीन बाप, तीन border, तीन angle और तीन processes होते हैं, scapula में, तो यह तो हो गए इसके parts, अब बात करते हैं, scapula की surfaces की, तो जो purplish color में आपको नज़र आ रही है surface, यह सब scapular fosa, जो आपको नज़र आ रही है purple color के अंदर, यह सब scapular fosa, इसको जब हम घुमाते हैं, तो यह जो greenish part आपको नज़र आ रहा है, यह है infraspinatus fosa, यह जो black color में आपको नज़र आ रहा है, यह है supra spinatus fosa, यह जो bluish line आपको नज़र आ रही है, यह है spine of scapula, glenoid cavity से जो नीचे जा रही है surface, इसको हम बोलते है lateral border, glenoid cavity के पास से जो आपको surface नीचे जाती हुए दिख रही है, इसको हम बोलते है lateral border, और ठीक इसके opposite, यह जो आपको ऊपर yellowish color में नज़र आ रहा है, यह superior angle, नीचे bluish color में आपको नज़र आ रहा है, inferior angle, और यह जो आपको greenish color में, just glenoid cavity के नीचे जो चीज नज़र आ रही है, यह है infraglenoid tubercle, this is infraglenoid tubercle, और यह glenoid cavity और acromion process के बीच में जो चीज आपको नज़र आ रही है, यह है spinal glenoid notch, तो जो यह red में आपको नज़र आ रही है, यह lateral border, blueish के अंदर जो part आपको नज़र आ रहा है, यह inferior angle, purpleish के अंदर जो आपको नज़र आ रहा है, वो है sub scapular fossa, greenish के अंदर जो आपको पार्ट नज़र आ रहा है, वो है infraspinatus fossa, और जो यह bluish line आपको नज़र आ रही है, spine of scapula, यह जो blackish part जो आपको नज़र आ है, वो है supra spinus fossa, और यह है clavicular facet, यह acromion के उपर आपको यह जो दिख रहा है greenish part, यह है clavicular facet, यहाँ पर acromio clavicular joint बनता है, तो दोस्तों यह थी surfaces, scapula की surfaces, जो हमने पड़ी है, आप इसको याद रख सकते हैं easily, जो lateral और glenoid angle है, large होता है, जो कि glenoid cavity bear करता है, जो dorsal surface है, वो convex है, the dorsal surface is convex and is divided by the triangular spine, into the supra-spinus, supra-spinus and infra-spinus fossa, जो उसकी thickest wall है, वो है lateral border, जो की run करती है glenoid cavity से inferior angle तक, यह glenoid cavity से inferior angle तक run करती है lateral border, तो यह थे landmarks, एंगल्स की हमने बात करी, inferior angle, superior angle, supra-scapular notch, यह हमारा infraglenoid tubercle, और जो यह scapula की spine है, spine of scapula, यह triangular plate होती है, जो तीन border और दो surfaces जिसके पर आपको मिलेंगी, यह divide करती है dorsal surface of scapula को, supra-spinus and infra-spinus fossa में, यह जो आपको acromene process नजर आ रहा है, एक्रोमियन के अंदे दो border होती है, medial and lateral, और एक facet होता है, clavicle के लिए, यह green color का जो आप देख पा रहे हैं, clavicular facet, जो clavicle के साथ joint बनाता है, तो दोस्तों यह थी scapula, जिसके हमने, सबसे पहल तो इसके parts पढ़े, उसके बाद इसकी surfaces पढ़ी, और इसके landmarks पढ़े, यह video हम ज़्यादा बड़ी नहीं करना चाते हैं, क्योंकि जितना short रहेगी, उतना आपको याद करने में आसानी रहेगी, तो आप इस video को repeat करके देखिए, और याद करने की कोशिश करिए, क्योंकि 3D way में हमने दिखाया है आपको, कि किस तरीके से scapula के कौन-कौन से parts होते हैं, ग्लीनॉइट कैविटी, यह ब्लूइश कलर में इन्फिरियर एंगल, इस इस डेल्टोइट ट्यूबरकल, यह ब्लूइश पार्ट नज़र आ रहा है, spine of scapula पे, यह है deltoid tubercle, इस इस इंफ्राग्लिनॉइट ट्यूबरकल, यह posterior surface है scapula की, जो convex है, यह costal और anterior surface है scapula की, तो ऐसा दिखता है, हमारा scapula अगर हम इसको 3D में देखें, उम्मीद करते हैं, आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी, तो दोस्तो आज की वीडियो में, हमने कोशिश की scapula को पढ़ने की, अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो, तो like, share and subscribe करना ना भूलें, अपको इसे, अगरा कमरे ना भूलें जाई दो करना भाहा है तो आफना जाप हो,